खुशियों के तिहार दिपावली पर इस बार खंडग्राम सूरिग रहन का साय रहेगा इसके चलते पांच दिवस्य दिपोट सब छे दिवस्य हो जाएगा खंडग्रास सूरिग रहन का असर गोर्धन पूजा पर होगा इस बार 150 से अधिक सालों बार परमपरा तूटेगी और दिपावली के दूसरे दिन गोर्धन पूजा नहीं होगी हालाकि दिपावली पूजा पर ग्रहन का कोई प्रभाब नहीं होगा लेकिन जो तिशाचारे लक्षमी पर ग्रहन लगने को खराब बता रहे हैं चतुरदशी युप्त प्रदोश व्यापनी अमावस्ते पर 24 अक्टूबर को दिपावली का त्योहार मनाया जाएगा इसके दूसरे दिन 25 अक्टूबर को खंगरा सुरे ग्रहन रहेगा इसलिए गोर्धन पूजा नहीं होगी गोर्धन पूजा के लिए के दिन भगवान क गर्म तासीर के विंजन, बाजरा, चावल, मूंग और मोड सहित, कच्चे, भोजन का भोग लगाया जाता है जो तिपावली के दूसरे दिन नहीं लगेगा इस बार गोर्धन पूजा 26 अक्टूबर को होगी जैपूर में सुरे ग्रहन के शिरुवाद शाम 4 बचकर 32 तक सुर्यास्त होगा, वहीं प्रतिशत सुरे ग्रहन होने से शाम 5 बच कर 33 मिनिट पर आधा बे 50 प्रतिशत ही चमकिला दिखेगा, जैपूर में सुरे ग्रहन एक घंटा 17 मिनिट रहने वाला है, 17 मिनिट और 8 सेकेंड तक रहेगा तो ग्रश्तास्त सूरी ग्रहन होगा, यह ग्रहन का सुथा शुबच 4 बच के 12 मिनिट पर लगेगा, और इस ग्रहन को यदि दर्श देखना है, तो साइंकाल 4 बच 3 से 5 प्रचास के बीच में होगा, अर्था सूरीयास्त जुहीं होगा, इस ग्रहन का दर्श्यमान का रुप चलेगा, अगनी कांड होते हैं, नेताओं में परस पर विरोध होगा, और विरोध हो करके राष्ट के अंदर वित्रोव करके कहीं अगनी कांड कहीं बड़े आंद्वलन, इनकी गट्ड़न हो सकती है, दान्यादी तेज होंगे, मेश रासी के लिए ये खराब है मिथुन रासी, करक रासी, तुला रासी, वर्षी रासी, मेन रासी के लिए खराब रहेगा, तो उनको धान्यादी दान करना चाहिए, और बागी ब्रक रासी, सिंग रासी और धनु रासी के लिए बहुत बड़ी है। में एक अद्वत घटना है कि दिवाली के बाद सूरियास्त के समय ग्रहन हो रहा है, जिससे गोवर्धन पूजा नहीं हो पाएगी और दूसरे दिन गोवर्धन पूजा होगी। में तो आया नहीं है, उससे पहले कभी आया होगा। में प्रत्रिद्ध हुआ। इसी प्रकार अभी प्रत्रक्ष में सन 2019 से लेकर के 2021 तक करीब 9 ग्रहन आये। और ग्रहनों का असर कितना बुरा हुआ। अपने सबने देखा है, पुरे प्रत्रिबे उसका दिवप्रभाव पढ़ा। आया हुआ।